Hello Guys, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हमें बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि नंबर ब्लॉक होने के बाद भी हमें कॉल आ रहा है तो इसका सालूशन क्या है तो हमने बहुत ढूड़ा लेकिन इसका हमने सालूशन खोज निकाला है तो इसका solution हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो वीडियो में बने रही है चलिए वीडियो को फिस्टार्ट करते हैं setting में आ जाना है यहां हम आपको दो तरीके बताएंगे दोनों तरीके अगर एक से नहीं होता तो दूसरे से आपका 100% solve हो जाएगा तो यहां पर setting में आना है शेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपके फोन में कहीं भी एफ सका option होगा जहां पर सारे application होते हैं तो उसको आप प्रकृण कर लिजिये यहां पर manage का option है जो की हम आपको इस वीडियो में दो तरीके बताने वाले हैं यहां आपको आना है contact and dialer में जो कि यहां दूसरे नमपर पर दिख रहा है contact and dialer यहां पर दोस्तों क्या होता है कि जो नया update आए हमाई फोन में ज्यादत तर यह problem हो रही है तो यहां पर An uczFlarel updates का option बीच वाले option पर दिख रहा है इस पर आपको An uczazuje update पर क्लिक कर देना है तो जो आपडेट है वो वो uninstall हो जाएगा और आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी अगर नहीं होता है और हम आपको यहीं से बता रहे हैं यहीं पर आपको एक और सर्च करना है ब्लॉक देख सकते हैं ब्लॉक नंबर और स्टोरेज आ रहा है इसको आपको ओपन करना है इसको ओपन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है नीचे देख सकते हैं अगर आपको कहीं से भी अगर आपको कोई दूसरा फोन है तो यहां आप स्टोरेज में जाकर clear data कर सकते हैं नहीं तो यहां हमारे फोन में रेडिमी फोन में सभी में यहां नीचे दिख रहा है उपर ही दिखाता है clear all data यहां से clear all data कर देना है तो इस तरह से जो है करने से आपकी जो है साल हो जाएगी लेकिन यहां पर एक काम और करना है आपको आपको अपने mobile phone को switch off कर देना है restart नहीं करना है switch off करना है फिर एक मिनट बाद फिर से आपको open करना है इतना काम करने के बाद आपकी जो प्रावलम 100% हो जाएगी तो इस तरह से अगर आपकी प्रावलम साल्ब हो जाए तो वीडियो में कमेंट करके जरूर बताना और मिलते हैं गले वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को जरूर दबा लेना क्योंकि हम ऐसे ही इंतर्स्तिंग बीडियों